बहुत सारी बधाइयां और शुभकामनाएं आज के आपके जन्मदिन के लिए। आज आप एक नए वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं, जहां से कुछ नए ख्वाब आपने बुने होंगे, कुछ नए ख्वाबों को पूर्ण करने के लिए आप प्रयास करने के लिए कमर कस चुके होंगे। आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, आप नौकरी कर रहे हैं, आप व्यापार कर रहे हैं, आपकी शादी जस्ट अभी कल परसों में हुई थी, आज आपका जन्मदिन है, तो वैवाहिक जीवन आपका कैसा बीतेगा। अभी कल ही आपने किसी का प्रपोजल एक्सेप्ट किया है, तो लव लाइफ कैसी रहेगी। रिटायरमेंट हुआ, बीमारियां चल रही थी, तो उसका क्या हाल रहेगा। ये सारी चीजें हम आपको बता देते हैं। तो आइए जानते हैं सबसे पहले विद्यार्थियों के लिए कि उनका पूरा शैक्षणिक जीवन कैसा बीत रहा है। सो सो रहेगा। अब बहुत सारे बच्चे हाथी पाल तो लेते हैं, भारी भरकम सब्जेक्ट तो ले लेते हैं, शौक में, दिखावे में, नकल में, लेकिन लेके चल नहीं पाते हैं। कुछ ऐसी ही स्थिति आपकी होने वाली है। आपने आपकी फ्रेंड के कारण विषय जो चुना, मामला गड़बड़ है, तो ऐसा आपको बार बार फील होगा, ऐसा गिल्ट लगेगा कि आपने विषय क्यों ले लिया। ये चीजें अक्टूबर नवंबर तक चलेंगी और फिर जाकर के कुछ स्थिति सामान्य होगी। तो चार पांच महीने की पढ़ाई आपकी ठीक है, बाकी पढ़ाई बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती। बड़ा बड़ा ज्ञान लोग आपको देंगे और आपको उतना ही इरिटेशन होगा, क्योंकि बृहस्पति की दशा में आज का सूर्योदय है। एक और खास बात है कि आप अगर ये सोच रहे हैं कि आप बहुत ज्यादा बुद्धिमान हैं, बहुत ज्यादा समझदार हैं, तो भी ये दिक्कत आ सकती है, क्योंकि आपकी मूर्खता फाइनली सामने आ जाएगी, डिसीजंस फेल होंगे। व्यापार बेहतरीन चलेगा, रुकावट नहीं आएगी। जून जुलाई में बड़े रिस्क ना लीजिएगा, बाकी तो व्यापार को आप संवार सकते हैं, संभाल सकते हैं। पैसे की किल्लत जो व्यापार में थी वो दूर हो जाएगी।
कुछ माता-पिता के साथ विचारों को लेकर की स्थिति खराब हो सकती है, जो जिसका असर व्यापार पर दिखेगा। नौकरी, प्राइवेट सेक्टर मजबूत दिन नहीं कहा जा सकता है, उठापटक ज्यादा रहेगी। धन के लिए हो सकता है कई मामलों में आप गलत रास्ता भी चुने आप अपने नौकरी में, तो वो सामने आ जाएगा और आप बदनाम हो जाएंगे, तो बहुत सावधान रहिएगा। आज ही हम आपको समझा रहे हैं। शादीशुदा जीवन आपका ठीक ठाक रहेगा, कोई बहुत दिक्कत नहीं रहेगी। और अगर आप 22 अप्रैल को पैदा हुए हैं तो याद रखिएगा कि दाम्पत्य जीवन में अगले साल 2019 में जनवरी 15 के बाद दिक्कत आ सकती है, तो बहुत संभालिएगा अपने दाम्पत्य जीवन को। प्रेम जीवन आपका बहुत अच्छा रहेगा, आपके प्रेम संबंधों को बल मिलेगा और हो सकता है कि आप विवाह के लिए तैयार कर ले जाएं अपने घर वालों को। बधाइयां। अब बीमारियां, अगर सांस की दिक्कत थी, अगर स्किन की दिक्कत थी, अगर पेट की दिक्कत थी तो वो ठीक हो जाएगी, लेकिन बाकी दिक्कतें बढ़ सकती हैं। खान पान पर ध्यान दें, लाइफस्टाइल पर ध्यान दें। उपाय हम आपको बता देते हैं क्या उपाय करना है। तीन बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पित करना है। ये रेगुलर करिएगा, हमेशा करिएगा। और तीन लोगों को खाना खिला दीजिएगा। आज तो कर ही नहीं, आज जन्मदिन है, इसे रेगुलर अगर करते हैं तो आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। खुश रहिए, हंसते रहिएगा और देखते रहिएगा ज्योतिष दिशा सिर्फ नक्षत्र 27 आपके अपने चैनल पर। नमस्कार।
हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।